नमस्कार, आप देख रहे हैं ABC INDIA, मैं AMIT BHOBHIA। दोस्तों, आज हम बात करेंगे badam Ki Kheti के बारे में और उसी के साथ साथ घर पर आप खुद के खाने के लिए बादाम का पौधा कैसे लगा सकते हैं, किन चीज़ों को थोड़ा ध्यान में रखना है कि आपके यहाँ पर पौधा लग जाए, उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले खेती की बात करें तो खेती के कंसेप्ट में कि कितनी दूरी पर पौधे लगेंगे, तो सिंपल सी बात है, 15 फीट लाइन से लाइन की दूरी और 15 फीट ही पौधे से पौधे की दूरी, इस हिसाब से आपको पौधे लगाने हैं। लगभग एक एकड़ में यानी 43,560 स्क्वायर फीट एरिया के अंदर आपके एक सौ चौरानवे पौधे लग जाएंगे, 194 इतने प्लांट जो हैं आपके एक एकड़ में लग जाएंगे। अब रही बात कि ये प्रोडक्शन कितना दे देता है, तो बादाम का पौधा जब 5 साल का होता है तो अच्छी खासा मैच्योर हो जाता है और 5 साल का मैच्योर पौधा आपको 40 से 45 किलो के बीच में प्रोडक्शन दे सकता है। कच्चा बादाम जो है वो बाजार में अगर आप बेचते हैं तो वो आपका 700-800 रुपए किलो नहीं बिकता इस बादाम की तरह, वो आपका बिकता है लगभग 100 से 150 और 160 रुपए किलो के बीच में। या हम एवरेज मानते हैं कि 120 रुपए किलो बिक जाएगा। तो 120 गुना में 40, एक पौधे से 40 से 45 किलो मिलता है, तो हम 40 माने तो 4800 रुपए का प्रोडक्शन आपको एक पौधे से मिल जाएगा। पौधे कितने लगे एक एकड़ में? एक सौ चौरानवे। एक सौ चौरानवे गुना 4800 यानी कि 9,31,200 रुपए की प्रोडक्शन जो है आपको एक एकड़ से हो सकती है 5 साल बाद। लेकिन मैं बता दूं कि मैंने भाव आज का लगाया है, 5 साल बाद ये भाव भी बढ़ेगा, तो आपकी प्रोडक्शन और कमाई सब चीजें बढ़ेगी, खर्चे भी बढ़ेंगे। खैर, अब रही बात कि बादाम का पौधा घर पर कैसे लगाएं, तो घर पर लगाने का सिंपल सा तरीका है, सुबह की और शाम की प्रॉपर धूप पौधे को मिलती रहे ऐसी जगह पर लगाएं। दूसरी चीज, जहां पर कंपोस्ट ज्यादा रहता है, फार्म मैन्योर ज्यादा रहता है, ऐसी जगह पर लगाएं। बादाम का जो पौधा है वो आड़ू की फैमिली से आता है, यानी कि बादाम को आप आड़ू के पौधे पर भी ग्राफ्ट करके उगा सकते हैं। और बेसिकली जो आड़ू का पौधा होता है और बादाम का पौधा दोनों एक जैसे होते हैं, बिल्कुल सिमिलर होते हैं। इनका बहुत ही जो माइन्यूट सा डिफरेंस होता है और बहुत कम लोगों को उसके बारे में पता होता है। आप लोग अगर आड़ू के पौधे पर भी ग्राफ्ट करना चाहते हैं, आपके यहाँ पे पहले से आड़ू का पौधा अच्छा लगा हुआ है, तो आप बादाम के पौधे की कलम उसके ऊपर ग्राफ्ट कर सकते हैं और उससे भी बादाम प्राप्त किए जा सकते हैं। खैर, एक चीज और आपको बता दूं कि जहां भी आप बादाम का पौधा लगाएं वहां पर इस बात का ध्यान रहे कि कभी भी आपको उसके अंदर जो है फार्म मैन्योर के अलावा कोई भी फर्टिलाइजर या पेस्टिसाइड आपको नहीं डालना। हमने एक गलती की थी, हमारे घर पे बादाम का पौधा था, अच्छी ग्रोथ थी, उसके ऊपर लगने भी शुरू हो गए थे, लेकिन हमने उसको ज़्यादा तेज़ी से बढ़ाने के चक्कर में यूरिया, डीएपी ये सब चीज़ें डाली थी और केमिकल फर्टिलाइजर डालने के बाद वो लगभग एक डेढ़ महीने बाद जो पौधा था वो एकदम खत्म हो गया था। तो जब भी आड़ू का पौधा लगाने की जरूरत हो तभी बादाम का पौधा लगाने की जरूरत होती है। फरवरी के अंदर इसके ऊपर फ्लावर आ जाते हैं और उसके बाद में जो है आपका मई के तकरीबन बादाम जो है पककर तैयार हो जाते हैं। तो आप बादाम का पौधा अपने घर पे लगा सकते हैं। याद रहे कि जिस भी नर्सरी से लाएं वो आपके आसपास के एरिया की नर्सरी हो, ताकि वहां पर आप उसके सर्वाइवल को भी देख सकें कि कितना सर्वाइव करता है। बहुत सी वैरायटियां हैं, अपने घर पर ज़रूर एक पौधा लाइए और लगाइए। देखते रहिए ABC INDIA.